दोस्तों याद कीजिए, लोकसभा चुनाव का परिणाम 4 जून की तारीख और उसके बाद से अब लगभग सवा महीना हो गया, लेकिन केशव प्रसाद मौर्य लखनऊ में दिखाई नहीं पड़ते थे। दो दो कैबिनेट की मीटिंग हो गई, Keshav Maurya गायब थे। तमाम कार्यक्रम हो गए, Keshav Maurya गायब थे। लेकिन प्रदेश कार्य समिति की मीटिंग में Keshav Maurya पहुंचे और पहुंचे पूरे तेवर के साथ, पहुंचे पूरे दम के साथ। Keshav Maurya को जैसे ही मंच मिला, जैसे ही माइक मिला, Keshav Maurya ने ऐसी ऐसी बातें कह दी जो Uttar pradesh में चल रही अदावतों और Uttar pradesh में चल रही तकरारों की एक बड़ी तस्वीर को भी खींचती हैं। दोस्तों, Keshav Maurya एक महीने से दिल्ली में डेरा डाले हुए थे। Keshav Maurya ये चाहते थे कि उनको अब कुछ बड़ा मिले, क्योंकि डिप्टी सीएम रहते रहते उनको 7 साल हो गए और अब वो कुछ बड़ा चाहते हैं। दोस्तों, Keshav Maurya और योगी आदित्यनाथ के बीच खींचतान की खबरें आज से नहीं बल्कि पुरानी हैं। अमित शाह का बस चलता तो 2022 में ही योगी आदित्यनाथ की जगह Keshav Maurya को Uttar pradesh का मुख्यमंत्री बना देते, लेकिन समस्या यह हो गई कि Keshav Maurya खुद विधानसभा का चुनाव हार गए थे। पल्लवी पटेल ने सिराथू की सीट पर Keshav Maurya को विधानसभा का चुनाव हरा दिया। अब चुनाव हारे हुए नेता को आखिर कैसे मुख्यमंत्री बना दिया जाता, और वो भी उस स्थिति में जब कुर्सी पर योगी आदित्यनाथ बैठे थे। लेकिन अब जब Uttar pradesh में लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की करारी हार हो गई है, 33 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी सिमट गई है, अब ऐसी स्थितियां बन रही हैं कि Uttar pradesh में बड़े बदलाव की सुगबुगाहट है। Keshav Maurya ने प्रदेश कार्य समिति की मीटिंग में खड़े होकर ऐसी बात बोल दी जिसे सुनकर हर किसी के कान खड़े हो गए कि क्या वाकई Keshav Maurya जो दिल्ली से लौटकर आए हैं वो कोई बड़ा आश्वासन लेकर आए हैं? क्या दिल्ली दरबार ने Keshav Maurya के कंधों पर हाथ रख दिया है और कह दिया है कि आगे का आने वाला वक्त आपका हो सकता है? दोस्तों, इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आप ये सुनिए कि Keshav Maurya ने बेहद कम शब्दों में और सधे हुए शब्दों में कितनी बड़ी बात बोल दी है। Keshav Maurya ने सरकार और संगठन के बीच जो खाई है, जो दूरियां हैं, उसको लेकर क्या बोला है वो सुनिए।
संगठन सरकार से बड़ा है। संगठन से बड़ा कोई नहीं होता है। मैं उस मुख्यमंत्री अपने को बात मानता हूं, भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता पहले मानता हूं। और सबसे जो भी किसी जिम्मेदारी बैठे, चाहे वो उप मुख्यमंत्री के नाते, चाहे मंत्री के नाते, चाहे विधायक सांसद के नाते, सबसे जो जनप्रतिनिधि है उनसे यही अपेक्षा है। हम पहले कार्यकर्ता कार्यकर्ता नहीं होते कुछ बनते क्या नहीं। इसे सभी कार्यकर्ताओं को मान सम्मान दें, उनकी समस्याओं का सर्वोच्च प्राथमिकता के आधार पर समाधान करें।
दोस्तों, Keshav Maurya ये बात किसके लिए कह रहे हैं कि संगठन सरकार से बड़ा है? जाहिर सी बात है, भारतीय जनता पार्टी के बारे में हम लोग ये बात बचपन से सुनते चले आ रहे हैं कि संगठन बड़ा है। चाल, चेहरा और चरित्र वाली पार्टी में यह बात हमेशा कही गई कि संगठन हमेशा ऊपर रहेगा, हमेशा बड़ा रहेगा। लेकिन फिर Keshav Maurya ये बार बार ये बात किसको सुना रहे हैं? Keshav Maurya बार बार ये बात क्यों कह रहे हैं कि उनके घर के दरवाजे, उनके सरकारी आवास के दरवाजे हमेशा भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं और जनप्रतिनिधियों के लिए खुले हैं? क्या Keshav Maurya योगी आदित्यनाथ के बजाय खुद को Uttar pradesh का सबसे बड़ा केंद्र बनाने की कोशिश कर रहे हैं? दोस्तों, Keshav Maurya और योगी आदित्यनाथ के बीच लोक भवन में केबिन को लेकर, तमाम फैसलों को लेकर, ट्रांसफर को लेकर खूब अदावत की खबरें सामने आ चुकी हैं। 2017 के बाद से लगातार ऐसी स्थितियां बनी हैं जब पूरे प्रदेश को यह पता चला है कि मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री में बनती नहीं है। यहां मैं बात Keshav Maurya की कर रहा हूं, ना मैं बात दिनेश शर्मा की कर रहा हूं और ना ही ब्रजेश पाठक की कर रहा हूं। दोस्तों, सियासत को समझने वाले और Uttar pradesh की राजनीति को जानने वाले लोग ये बात जानते हैं कि Uttar pradesh में अमित शाह का एक बड़ा दखल है, अमित शाह की एक बड़ी टीम है। आप उसमें Keshav Maurya को मान सकते हैं, ब्रजेश पाठक, ए के शर्मा, जितिन प्रसाद और भी तमाम नेता ऐसे हैं जो अमित शाह कैंप के माने जाते हैं। और ऐसे में अब लखनऊ पर हर किसी की नजर है और इस बीच Keshav Maurya का यह कहना कि संगठन सरकार से बड़ा है, जो दर्द आपका है वही दर्द मेरा है, मेरे घर के दरवाजे हमेशा आपके लिए खुले हैं, और उसके साथ आप नत्थी कर लीजिए उस घटना को जब Keshav Maurya पिछले एक महीने से दिल्ली में डेरा डाले हुए थे। तो क्या ये तमाम घटनाओं को जोड़ने पर, इन तमाम बिखरे हुए सिरों को जोड़ने पर यह पता चलता है कि केशव प्रसाद मौर्य Uttar pradesh में आने वाले वक्त में कुछ बड़ी जिम्मेदारी हासिल कर सकते हैं। अब दोस्तों, जब आप खबरों को खंगालेंगे तो आपको Keshav Maurya के बारे में कई खबरें मिलेंगी। कोई उनको Uttar pradesh में भाजपा का प्रदेश अध्यक्ष बनाएगा, कोई बीजेपी का राष्ट्रीय अध्यक्ष बताएगा, लेकिन Keshav Maurya खुलकर कह रहे हैं कि वो सिर्फ डिप्टी सीएम यानी उप मुख्यमंत्री नहीं है। Keshav Maurya सबसे पहले एक कार्यकर्ता हैं और दोस्तों, जाहिर सी बात है कि सत्ता पर बैठने का अधिकार भी कार्यकर्ता को ही होता है। और Keshav Maurya बार-बार ये बात कह रहे हैं कि वो डिप्टी सीएम से पहले कार्यकर्ता हैं। सरकार से संगठन बड़ा है, संगठन के फैसले ज्यादा माने जाएंगे। दोस्तों, Uttar pradesh की हकीकत यह है कि Uttar pradesh में जिस तरह से संगठन और सरकार के बीच दूरियां आईं, सामंजस्य और संवाद की कमी आई, उसको हमने और आपने तमाम घटनाओं में भी देखा है, तमाम बयानों में भी देखा है। लेकिन Keshav Maurya का बयान ऐसी परिस्थिति में आया है, ऐसे वक्त में आया है जब Uttar pradesh में हार के कारणों की समीक्षा की जा रही थी। वो 15 पन्ने की रिपोर्ट जिसकी बार-बार चर्चा होती है, उसमें एक बात यह भी लिखी थी कि सरकार और संगठन के बीच सामंजस्य नहीं है, और शायद उसी बात को और हवा देने का काम केशव प्रसाद मौर्य ने कर दिया है। केशव प्रसाद मौर्य ने कार्यकर्ताओं को झकझोरने का काम कर दिया है कि आपकी बात कोई सुने या ना सुने, मैं सुनने के लिए तैयार हूं। लेकिन दोस्तों, सवाल तो यहां से ये एक बार फिर से खड़ा होता है कि आखिर वो कौन है जो कार्यकर्ताओं की बात नहीं सुन रहा और वो कौन है जिसकी वजह से संगठन और सरकार के बीच तालमेल नहीं है। बहरहाल दोस्तों, केशव प्रसाद मौर्य का ये बयान बहुत ज्यादा सुर्खियों में है और करीब एक महीने बाद Keshav Maurya सुर्खियों में आए हैं, अपने बयान की वजह से चर्चाओं में आए हैं। अब Keshav Maurya का यह बयान Uttar pradesh की राजनीति को किस करवट लेकर जाएगा, यह तो वक्त के साथ ही पता चलेगा। दोस्तों दोस्तों ये खबर आप मेरे साथ ulta chasma uc पर देख रहे थे। आपकी जो भी राय हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मेरा नाम चंद्रकांत है।